Hello friends, swagat hai apka एक और नए video में एक नए टॉपिक के साथ। आज का टॉपिक है हमारा कि हम अपने चैनल के लिए प्रोफेशनल चैनल बैनर कैसे बना सकते हैं। चैनल का बैनर बनाने के लिए हम प्रयोग करने वाले हैं pixellab mobile application का, जो आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। इसे सबसे पहले आपको डाउनलोड कर लेना है। इसके साथ ही इसमें कुछ एलिमेंट भी प्रयोग करूंगा मैं, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप उसको डाउनलोड करके एक प्रोफेशनल चैनल बैनर बना सकते हैं। मैं इसमें दो तरह के आपको बैनर बना के दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मोबाइल की स्क्रीन में चलते हैं।
pixellab mobile application को इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है।
ओपन करने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर इमेज साइज़ पर क्लिक करना है, कस्टम को टच करना है। यहाँ पे लिखा है YouTube channel banner, इस पर क्लिक करते हैं, ओके कर देना है। अब यह आपका चैनल के बैनर के साइज़ में हो गया है। इस न्यू टेक्स्ट को डिलीट करना है। यहाँ डिलीट वाला बॉक्स आपको दिखाई दे रहा होगा कोने में, इसे डिलीट कर देते हैं। अब यहाँ पे हमें एलिमेंट लेना है जो आपने डाउनलोड किया है मेरे डिस्क्रिप्शन से, जिसे आप डाउनलोड करेंगे। प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करते हैं। अब उस एलिमेंट को ढूंढते हैं, यहाँ पे है, ये वाला है, ये पहला एलिमेंट है। इसको हम यहाँ पे लाके कर देंगे। ये साइज हो गया। ऐसे बीचों बीच इसे रखेंगे एकदम सेंटर में, हो गया। अब इस पर हम एक टेक्स्ट ऐड करेंगे, अपने चैनल का नाम। इस प्लस वाले आइकन पर टच करेंगे, टेक्स्ट यहाँ लिखा हुआ है, इस टेक्स्ट को यहाँ पे लाएंगे। अब इसमें कुछ लिखेंगे अपने चैनल का नाम जो भी होगा आपके। इसको डिलीट कर देंगे पहले नेक्स्ट टेक्स्ट को। मेरे चैनल का नाम है dehatiladka। ये फॉन्ट उतना अच्छा नहीं लग रहा है, हम फॉन्ट अभी चेंज करने वाले हैं। यहाँ नीचे देखेंगे आप ए लिखा हुआ है, इस पर टच करेंगे। ये फॉन्ट की सेटिंग होती है जहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं और साइज़ इसकी छोटा बड़ा कर सकते हैं। हम सबसे पहले फॉन्ट को चेंज करेंगे। यहाँ पे ए बी फॉन्ट लिखा हुआ है, इस पर टच करेंगे। हमें मीम फॉन्ट लेना है, यहाँ से इसे स्क्रॉल करेंगे, मिल जाएगा। मीम फॉन्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको टच करके ओके कर देंगे। अभी फॉन्ट तो हमारा अच्छा लग रहा है देखने में। अब इसकी साइज़ को बड़ा करेंगे हम। यहाँ पे लिखा हुआ है साइज़ यही था, टेक्स्ट साइज़, यहाँ पे टी साइज़ लिखा हुआ है। इसको लार्ज करेंगे जितना अच्छा लगे देखने में। थोड़ा ज़्यादा हो गया, अभी हमें और एलिमेंट इसमें ऐड करना है, जगह कम पड़ जाएगी। यहाँ पे ये सही हो गया। अब हम एक एलिमेंट यूज करते हैं जो हमारा सोशल मीडिया का है, ये भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस इन वाले को छोड़कर आपको इन तीनों को ले लेना है।
यहाँ पे इसे सेंटर में लगा देंगे, अच्छा लगे जैसे। अब ये हमारा सही हो गया। टेक्स्ट भी वाइट कलर का है, ये भी अच्छा लग रहा है। आप चाहें तो इसका कलर चेंज कर सकते हैं, मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ, लेकिन वाइट मुझे अच्छा लग रहा है। यहाँ पे कलर का विकल्प आपको दिखाई दे रहा होगा। मैं इसे रेड पर टच करता हूँ तो ये रेड हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए, प्लस पर करेंगे तो आपको और टेक्स्ट मिल जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये चेंज हो गया। अभी हम इसके बैकग्राउंड को चेंज करेंगे। बैकग्राउंड हमारा उतना अच्छा नहीं लग रहा है, इस पर टच करेंगे। यहाँ पे हमें मैजिक वाले जो छड़ी दिखाई दे रही है, इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद नॉइज़ पर टच करना है आपको। नॉइज़ पर टच करने के बाद इनेबल कर देना है इसे। इनेबल करने के बाद आप देखेंगे इसका कलर चेंज हो रहा है। अल्फ़ा को हम हाई कर देंगे। अब देखिए आपका कितना अच्छा लग रहा है कलर, जैसा भी आप चाहें कर सकते हैं। लगभग हमारा चैनल का बैनर बनकर रेडी हो चुका है। बस आपको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं प्लस वाले आइकन के बगल सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर टच करेंगे, सेव एज इमेज करेंगे। सेव एज इमेज करने के बाद यहाँ पे क्वालिटी आपको दिखाई दे रही होगी, कस्टम है अभी, कस्टम पर टच करते हैं। यहाँ पे हाई कर देंगे। हाई करने के बाद आपको सेव टू गैलरी कर देना है। इसके बाद आपके चैनल का बैनर बनकर आपके गैलरी में सेव हो चुका है। दूसरा जो बैनर हम बनाने वाले हैं यूट्यूब के लिए अपने, वो कुछ इस प्रकार से बनेगा। मैंने इसे ऑलरेडी बना के रख लिया है, बना के दिखाता तो आपको काफ़ी टाइम लगता। जैसे आपने पहले वाले था बैनर को बनाया है, सेम उसी तरह से ये भी बनेगा। मैं सारे एलिमेंट आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका भी। यहाँ पे देखिए ये वाला अलग एलिमेंट है, ये वाला मैंने टेक्स्ट ऐड किया है, ये भी टेक्स्ट ऐड किया है, ये भी मैंने अलग से ऐड किया हुआ है। ये एलिमेंट लगाने के बाद आपको इस वाले एलिमेंट को यहाँ पे ला के रख देना है और जो टेक्स्ट लिखना है अपने चैनल का नाम यहाँ पे ऐसे कर देना है, जैसे भी आपको अच्छा लगे। फिर सब्सक्राइब का एक टेक्स्ट ऐड कर देना है इस प्रकार से अपने अनुसार। फिर यहाँ पे एक सर्कल है जो आपको pixellab में ही मिलेगा, इसे मैं आपको दिखाता हूँ कैसे सेट किया जाता है इसे। इस सर्कल को ऐड करने के लिए आपको प्लस वाले आइकन पे टच करना है, यहाँ पे शेप्स हो है, इसे टच करना है। फिर यहाँ पे देख रहे हैं आप ये वाला है, इसको टच करेंगे तो यहाँ पे शेप आ जाएंगे काफ़ी। मैं सर्कल को लेने वाला हूँ, सर्कल आ गया मेरा। मैं इसको यहाँ पे दिखाने वाला, मैंने पहले से कर दिया, आप कैसे कर सकते हैं मैं बस उसी को दिखाऊंगा। अभी कलर हमें चेंज करना है तो मैं इसे ले लूँगा, ये कलर हो सकता है मेरा। फिर यहाँ पे स्ट्रोक ले लेंगे, स्ट्रोक किनारे पे आपका बॉर्डर आ जाएगा जो अच्छा लगेगा देखने में। टेक्स्ट लिया है पहले से डी एल का एक मेरा dehatiladka नाम से है, तो इसको इसमें ले जाकर पेस्ट कर देना है। सर्कल लेना मैंने आपको बता दिया। आप टेक्स्ट ले लेंगे। टेक्स्ट लेने के बाद आपको यहाँ पे जो टेक्स्ट लेंगे उसको साइज़ उसका बदल देंगे। उसके बाद यहाँ पे फॉन्ट हम क्या लेंगे, वही लेंगे जो मीम फॉन्ट था उसको ले लेंगे। फिर यहाँ पे टेक्स्ट वाले आइकन पे आएंगे, यहाँ पे लास्ट में जाएंगे, आपको थ्री डी टेक्स्ट दिखाई देगा। थ्री डी टेक्स्ट करने के बाद आपको सही कर देना है। जैसे थ्री डी टेक्स्ट करेंगे आपका टेक्स्ट कुछ इस तरह से दिखाई देगा। बड़ा करेंगे, कलर इसका आप चेंज करना जानते ही हैं। कुछ इस तरह से आप दूसरे चैनल का बैनर बना सकते हैं और उसी तरीके से आप इसे गैलरी में सेव कर सकते हैं।
मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसे ही यूट्यूब से जुड़ी टिप्स एंड ट्रिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।